तो अब scoliosis को जाने कैसे है कि कौन सा scoliosis ज़्यादा डेंजरस है या कौन सा नॉर्मल रहेगा, किसमें हमें सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है, उसको चेक करने के लिए हमें चेक करना पड़ता है कॉब्स एंगल, जो कि हम एक एक्सरे करवाते हैं उसमें हम कॉब्स एंगल मेजर करते हैं। मैं आपको भी सिखाता हूँ, आप घर पे भी आप देख सकते हैं कैसे कॉब्स एंगल मेजर करते हैं। तो इस तरह से मान लीजिए ये कर्व है। अब ये जो वर्टिब्रा है जहाँ से हमारी जो डेविएशन है, यहाँ की जो कर्व है वो स्टार्ट होने लगता है और जहाँ पे हमारा कर्व खत्म होता है वो हमने पॉइंट पकड़ना है कि हमने वो कॉब्स एंगल उसमें मेजर करना है। अब देखिए इसमें देखते हैं, अब ये जो वर्टिब्रा है ये सीधा सीधे आ रहे हैं, तो ये जो हमारा कॉब्स एंगल कैसे आएगा, इस तरह से हमने जहाँ से डेविएशन आती है वहाँ से एक सीधी लाइन खींच लेनी है, ऐसे एक बिल्कुल सीधी लाइन। इसी तरह से अब ये जो डेविएशन यहाँ जहाँ पे मान लीजिए ये जो कर्व यहाँ पे हमारा खत्म हो रहा है, तो एक लाइन हमने खींच लेनी है इस तरह से ये। उसके बाद इसका हमने परपेंडिकुलर लेना है, एक लाइन सीधी यहाँ पे आ गई और इसी का परपेंडिकुलर यहाँ से लेना है, एक लाइन यहाँ पे आ गई। और अब हमने इस एंगल को मेजर करना है जिसको हम बोलते हैं कॉब्स एंगल। इसी तरह से इधर देखते हैं, इस शेप में हमने ये जो हमारा डेविएशन है यहाँ से शुरू होने लगी है, तो एक लाइन हमने सीधी यहाँ पे खींच ली। इसी तरह से यहाँ पे हमारी डेविएशन जो है ये हमारी मोस्टली यहाँ तक है, तो यहाँ से हमने एक लाइन सीधी खींच ली। उसके बाद हम इसके क्या करेंगे, परपेंडिकुलर लेंगे, ये आ गया परपेंडिकुलर और यहाँ से ये आ गया परपेंडिकुलर, और जहाँ पे ये इंटरसेक्ट करेंगे इसको हम बोलेंगे कॉब्स एंगल। तो इस तरह से हमने कॉब्स एंगल मेजर करना होता है हमारे वर्टिब्रा का। ये एंगल अगर हमारा 10 डिग्री टू 15 डिग्री रहता है तो हमारा नॉर्मल ब्रेसिंग से या physiotherapy से मैनेज हो सकता है। 20 डिग्री या 30 डिग्री तक जाता है तो हमें इसके लिए मिलवॉकी ब्रेस भी चाहिए होता है और बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। अब जब ये एंगल 40 डिग्री से ज़्यादा हो जाता है, मोस्टली 30-40 डिग्री तक अगर ये एंगल बढ़ जाता है, तो फिर हमें सर्जरी करवानी पड़ती है, स्पाइन को सीधा करेक्शन करवाने के लिए सर्जरी करवानी पड़ती है। तो ये एंगल हम इस तरह से मेजर करते हैं कि कॉब्स एंगल इसको बोलते हैं, तो इस तरह से हमने इसको मेजर करना होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है scoliosis में कि हम देखें कि कॉब्स एंगल हमारा कितने डिग्री का है।